आपने कभी फुल बॉडी हेल्थ पैकेज लिया है? स्क्रीन पर दो बड़े लैब के टेस्ट पैकेजेस हैं, पर इनमें से कौन से टेस्ट आपको एक्चुअली चाहिए और कौन से सिर्फ लिस्ट लंबी और कॉस्ट ज़्यादा करते हैं? आज मैं Dr Arjun Sabharwal आपको सिंपल traffic light system में समझाऊंगा कि कौन से टेस्ट आपको करवाने चाहिए और कौन से टेस्ट पैसे वेस्ट हैं। हम तीन कलर यूज करेंगे। ग्रीन मतलब वो टेस्ट जो सबको करवाने चाहिए, येलो जो सिर्फ कुछ लोगों के लिए होते हैं, और रेड जो आपको अवॉइड करने चाहिए। ये video आपके पैसे बचाएगा, कंफ्यूजन दूर करेगा और हेल्दी डिसीजंस इजी बनाएगा। आप अगर चाहें तो video को पॉज करके अपना हेल्थ पैकेज निकाल लीजिए ताकि आप कंपेयर कर सकें। चलिए video शुरू करते हैं। पहले रेड से शुरू करते हैं, मतलब कि वो टेस्ट जो अवॉइड करने चाहिए। याद रखिए ये एडवाइस उन लोगों के लिए है जो जनरली हेल्दी हैं और जिनके doctor ने कोई स्पेसिफिकली टेस्ट को रेकमेंड नहीं किया है। पहला है इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स, जिसमें I L six, C R P और डी डाइमर आता है। ये टेस्ट इन्फेक्शन, इन्फ्लेमेशन या क्लॉटिंग चेक करने में हेल्प करते हैं, लेकिन बिना symptoms के जनरली चेकअप में इनका कोई मतलब नहीं है। सीआरपी और I L six Covid के ज़माने में फेमस हुए थे, पर हेल्दी लोगों के स्क्रीन के लिए नहीं है, अनलेस आप एक्चुअली बीमार हो या doctor ने रेकमेंड किया हो। अगर हम डी डाइमर की बात करें तो वो उन लोगों के लिए है जिनको ब्लड क्लॉट्स बार बार होते हैं या फिर अगर कोई सस्पिशन है ब्लड क्लॉट का। जनरल चेकअप के लिए I don't think इसकी ज़रूरत है। सिमिलरली सीआरपी और I L six तभी कराए जाते हैं अगर आपको कोई इन्फेक्शन हो या इन्फ्लेमेटरी डिजीज सस्पेक्ट की जाए। अगर आप जनरली कराते हो और उस टाइम पर अगर आपकी तबीयत खराब हुई और सीआरपी बढ़ा हुआ हुआ तो फजूल में एक्स्ट्रा टेस्ट हो जाते हैं। दूसरा है ऑटो इम्यून पैनल्स। इसमें आपके A N A, rheumatoid factor, ANCA ये सब आते हैं। ये टेस्ट सिर्फ उस वक्त करते हैं जब जॉइंट पेन, रैशेस या ऑटो इम्यून symptoms हो। बिना symptoms के doctor ये रेकमेंड नहीं करते, वरना बहुत परेशानी हो सकती है और टेंशन हो सकती है ऑटो इम्यून डिजीज केयर की वजह से। तीसरी चीज़ है विटामिन ए एंड ई। ये विटामिन टेस्ट आम आदमी को नहीं कराने चाहिए। Vitamin A and E deficiency के केसेस बहुत रेयर हैं और हमारी डाइट में काफ़ी विटामिन ए और ई मिलता है, जिसकी वजह से डेफिशिएंसी के केसेस कम होते हैं। अगर doctor रेकमेंड करे तब आपको ये कराने चाहिए। चौथा है ट्रेस मिनरल्स। इसमें आते हैं आपके जिंक, कॉपर, सेलेनियम। ये टेस्ट आम रूटीन पे नहीं होते, सिर्फ अगर कोई मैलन्यूट्रिशन या स्पेसिफिक डेफिशिएंसी लगे तभी doctor ये टेस्ट को ऑर्डर करते हैं। इंडिया में इसकी कमी कम मिलती है, इसलिए जनरल स्क्रीनिंग में नहीं आता। अगला टेस्ट है ट्यूमर मार्कर्स। इसमें आते हैं सी ए वन ट्वेंटी फाइव जो ओवेरियन कैंसर के लिए है, सी ई ए जो कोलोन कैंसर के लिए है, और PSA ये कैंसर मार्कर्स हैं, हेल्दी लोगों को रूटीन में चेक नहीं करने चाहिए। अगर हम पीएसए की बात करें तो आप सोच रहे होंगे ये तो काफ़ी ज़रूरी है और एक तरीके से सही बोल रहे हैं, बट अगर आपकी एज 40 से कम है तो PSA test कराने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आपकी एज पी 40 से ज़्यादा है तो मैंने एक्चुअली PSA test को येलो कैटेगरी में रखा है। ये क्यों नहीं कराने चाहिए? क्योंकि कई बार फॉल्स पॉजिटिव्स आ सकते हैं और पेशेंट फजूल में डर जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल सी ए वन ट्वेंटी फाइव जो ओवेरियन कैंसर के लिए है उसके फॉल्स पॉजिटिव आ सकते हैं और यंग लोगों में ये फजूल का पैनिक क्रिएट कर सकते हैं। अगर डॉक्टर सस्पेक्ट कर रहा है कि आपको कोई symptoms हैं और ये टेस्ट करवाने को बोलते हैं तो फिर आपको करना चाहिए। तो ये तो वो टेस्ट हो गए जो आपको बिना रीज़न के कराने की ज़रूरत नहीं है जब तक डॉक्टर ना कहे। क्या आपने भी इनमें से कोई टेस्ट बिना symptoms के कराया है? कमेंट में ज़रूर बताएँ कि ये कौन सा टेस्ट था और क्या आपको इसकी रिपोर्ट समझ आई या नहीं आई। आपके एक्सपीरियंस से और लोग भी सीख सकते हैं। अब बात करते हैं येलो कैटेगरी की, जो समटाइम्स यूजफुल है और कुछ सिचुएशंस में करानी चाहिए। मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ ऐसा टेस्ट जो उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है जो Protein पाउडर्स या क्रिएटिन सप्लीमेंट्स लेते हैं। ये टेस्ट आपको एक बेसलाइन की तरह करवाना चाहिए ताकि आप समझ सके कि आपकी किडनीज सच में कितनी हेल्दी है बिना गलत सिग्नल्स के। ये कौन सा टेस्ट है? इसका नाम है cystatin C. Specially for fitness enthusiast. अगर आप रेगुलरली Protein सप्लीमेंट्स या क्रिएटिन ले रहे हैं तो आपका क्रिएटिनिन लेवल थोड़ा हाई आ सकता है, even if kidneys are fine. इस वजह से नॉर्मल किडनी फंक्शन का टेस्ट मिसलीडिंग हो सकता है। सिस्टैटिन सी एक ऑल्टरनेट ब्लड टेस्ट है जो मसल से इफेक्ट नहीं होता और किडनीज की एक्चुअल फिल्टरिंग पावर ज़्यादा एक्यूरेटली बताता है। आप इस टेस्ट को बेसलाइन की तरह एक बार ज़रूर करवा लीजिए और उसके बाद आप चाहे तो Protein सप्लीमेंट्स या क्रिएटिन सप्लीमेंट्स ले सकते हैं रिकमेंडेड अमाउंट में। ये टेस्ट स्पेशली आपको कराना चाहिए अगर आप जिम बहुत करते हैं और आपका मसल मास नॉर्मल लोगों से ज़्यादा है। दूसरा है FIT test, faecal immunochemical test, stool में ब्लड डिटेक्ट करता है। अगर आपकी एज 50 से ज़्यादा है तो ये कोलोन कैंसर स्क्रीनिंग के लिए कभी-कभी दिया जाता है। अगर आपको फैमिली हिस्ट्री है कैंसर की तो डॉक्टर ये टेस्ट सजेस्ट करेंगे, रूटीन चेकअप में नॉर्मली नहीं होता। अब कुछ न्यूट्रिशनल टेस्ट की बात करते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हैं या आपको थकावट होती है, चक्कर आते हैं और ऐसे symptoms आते हैं तो कुछ न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो सकती हैं जो सिंपल ब्लड टेस्ट से पकड़ी नहीं जाती। ये टेस्ट Green Zone में तब आते हैं जब आपको symptoms हो या आप वेजिटेरियन डाइट फॉलो करो। लेकिन अगर आप हेल्दी हैं, बैलेंस डाइट ले रहे हो और कोई तकलीफ नहीं है तो ये येलो जोन में रखना सेफ है। तो चलिए बात करते हैं तीन इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशनल टेस्ट की, विटामिन बी ट्वेल्व, फेरिटिन और फॉलेट। विटामिन बी ट्वेल्व, ये टेस्ट बी ट्वेल्व विटामिन लेवल बताता है। बी ट्वेल्व नर्व्स और खून के लिए ज़रूरी है। वेजिटेरियन डाइट ज़्यादा होने की वजह से इंडिया में 75% लोगों को बी ट्वेल्व की कमी पाई गई है।
अगर आप में वीकनेस, चक्कर या न्यूरोपैथी symptoms है तो बी ट्वेल्व का टेस्ट करवाएं। अगला है फेरिटिन, मतलब आयरन स्टोर्स। ये आयरन स्टोरेज का टेस्ट है। अगर आपके CBC में अगर अनीमिया दिखे तो फेरिटिन से पता चल सकता है कि बॉडी में कितना आयरन बचा है। इंडिया में एनीमिया ज़्यादा है क्योंकि डाइटरी आयरन कम मिलता है, इसलिए कभी-कभी ferritin test एडवाइजेबल होता है, स्पेशली फीमेल्स में, क्योंकि उनमें ब्लड लॉस ज़्यादा हो सकता है और अनीमिया के symptoms भी दिखते हैं। अब मैं कुछ ऐसे टेस्ट के बारे में बात करने वाला हूँ जो थोड़े सेंसिटिव होते हैं, जिनके बारे में लोग अक्सर बात करने या टेस्ट करवाने से हेजिटेट करते हैं। अगर आप सेक्सुअली एक्टिव हैं, चाहे अभी हो या पास में, तो कुछ इन्फेक्शन बिना symptoms के भी बॉडी में हो सकती हैं, जैसे कि एच आई वी, हेपेटाइटिस बी और एच पी वी जैसे वायरसेस कभी-कभी साइलेंटली प्रोग्रेस करते हैं और सीरियस प्रॉब्लम बना सकते हैं। ये टेस्ट हर किसी के लिए नहीं होते, लेकिन अगर रिस्क फैक्टर्स हैं या स्क्रीनिंग का वक्त है तो इन्हें इग्नोर नहीं करना चाहिए। सेफ सेक्स के बावजूद एक बार चेक कर लेना रिस्पॉन्सिबल और स्मार्ट हेल्थ डिसीजन है। चलिए इन तीन इंपॉर्टेंट टेस्ट को सिंपल भाषा में समझते हैं। पहला है H I V test. H I V test सिर्फ ज़रूरत पड़ने पर या रिस्क फैक्टर्स हो तो कराना चाहिए। क्या रिस्क फैक्टर्स हैं? अनप्रोटेक्टेड सेक्स, ब्लड ट्रांसफ्यूजन या अगर आप एक हेल्थ वर्कर हैं। इंडिया में एच आई वी की प्रेवलेंस काफ़ी लो है, 0.2% है। ये येलो कैटेगरी में है क्योंकि सबको नहीं, बट अगर रिस्क फैक्टर है तो कराना चाहिए। हेपेटाइटिस बी एंड सी, ये वायरल लिवर इन्फेक्शन के टेस्ट हैं। अगर आपको कभी जॉन्डिस हुआ है, कभी आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन मिला है या कोई सर्जरी हुई है, या अगर आप एक हेल्थ वर्कर है, तब ये टेस्ट आपको कराना चाहिए। इंडिया में लगभग 30 मिलियन लोग हेपेटाइटिस बी से इन्फेक्टेड हैं, तो डॉक्टर कभी-कभी स्क्रीनिंग के लिए ये टेस्ट बोल सकते हैं। स्पेशली प्रेगनेंसी के टाइम भी ये टेस्ट करवाया जाता है। सिमिलरली हेप बी के साथ आपको हेप सी भी कराना चाहिए क्योंकि ये भी एक काफ़ी सीरियस डिजीज़ है। इसका ट्रीटमेंट्स आ रहे हैं बट ये डिजीज़ काफ़ी सेवियर है, तो इसको अगर हमने पहले पकड़ लिया तो बेटर ट्रीट कर सकते हैं। अगला टेस्ट है एच पी वी टेस्ट। ये सिर्फ विमेन के लिए है। ये भी सर्वाइकल कैंसर के लिए टेस्ट है। हाई रिस्क एचपीवी वायरस को डिटेक्ट करता है। अगर pap smear अबनॉर्मल आया है तो एज 30 के बाद ये स्क्रीनिंग में इंक्लूडेड होता है। आजकल रिकमेंडेड है कि अगर आप सेक्सुअली एक्टिव हैं तो आपको एचपीवी टेस्ट करवाना चाहिए। अगला टेस्ट है pap smear. ये भी विमेन के लिए है। ये सर्वाइकल स्क्रीनिंग का एक टेस्ट है। सर्विक्स से सेल्स लेके माइक्रोस्कोप में देखे जाते हैं। सभी विमेन को शादी के बाद या 30 के बाद हर तीन साल में pap smear करवाना चाहिए। इंडिया में सैडली स्क्रीनिंग बहुत कम है, सिर्फ 3% विमेन चेक होती हैं, तो लोकल डॉक्टर्स कभी-कभी pap smear रेकमेंड करते हैं। अब पीएसए की बात करते हैं। पीएसए को मैंने रेड कैटेगरी में भी डाला था, बट मैंने आपको कहा था कि अगर आपकी एज 40 से कम है तो आपको इसको कराने की जरूरत नहीं है, बट अगर आपकी एज 40 से ज़्यादा है तो प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन का टेस्ट कराना चाहिए। यह हमें क्या बताता है? यह हमें ये बताता है कि क्या आपका प्रोस्टेट ग्लैंड बड़ा है और क्या आपको रिस्क फैक्टर है प्रोस्टेट कैंसर का।
अगर डॉक्टर कहे या फैमिली हिस्ट्री हो तो PSA test कराना चाहिए। ये एक सिंपल सा ब्लड टेस्ट है जिसकी वैल्यू से आपको पता चल सकता है कि आपको किस कैटेगरी का प्रोस्टेट प्रॉब्लम है। अब एक और टेस्ट है जिसके बारे में बात करना चाहता हूँ। ये ब्लड टेस्ट नहीं है बल्कि अल्ट्रासाउंड टेस्ट है। यह है अल्ट्रासाउंड एब्डोमेन। अगर आपका बी एम आई 25 से ऊपर है, आपको फैमिली हिस्ट्री ऑफ diabetes है या फिर आप एक सेडेंट्री लाइफस्टाइल जी रहे हैं तो आपको एक अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए अपने एब्डोमेन का to look at your liver. किस लिए कराना है? क्योंकि हम फैटी लिवर को देख रहे हैं। फैटी लिवर आजकल बहुत कॉमन है और इंडिया में रैपिडली बढ़ रहा है। ये one of the leading causes of liver failure बन रहा है इंडिया में। इसका ट्रीटमेंट बेसिकली weight loss है और कभी-कभी मैंने पेशेंट्स में देखा है कि अगर अल्ट्रासाउंड में फैटी लिवर आ जाए तो पेशेंट्स को एक मोटिवेशनल बूस्ट मिलता है कि उनको weight loss करना है और इसको रिवर्स करना है। अब बात करते हैं ग्रीन टेस्ट की, जो आप सबको कराने चाहिए। अगर आप एक health checkup कराने की सोच रहे हो तो ये सारे टेस्ट आपको डेफिनेटली कराने चाहिए। पहला है शुगर टेस्ट। हर बार फास्टिंग की जरूरत नहीं होती। अगर आपको diabetes है या शुगर के रिस्क फैक्टर्स हैं जैसे मोटापा है, फैमिली हिस्ट्री है या सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, तो H B A one C test कराना चाहिए। इसको मैं Green Zone में डालता हूँ क्योंकि मुझे लगता है ये सबको कराना चाहिए। ये टेस्ट आपके पिछले तीन महीने का एवरेज शुगर लेवल दिखाता है, फास्टिंग की भी जरूरत नहीं होती। इस टेस्ट को हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं। जैसे मैंने कहा ये एक long term blood sugar test है, पिछले तीन महीने का एवरेज शुगर बताता है, diabetes रिस्क या मैनेजमेंट में हेल्प करता है। अगर आपको diabetes का डर हो या diabetes है, H B A one C check करवा सकते हैं। इंडिया में सात परसेंट लोग डायबिटिक हैं, इसलिए डॉक्टर्स ये रेकमेंड करते हैं। अगर हम target H B A one C की बात करें तो four point eight to five point seven percent होना चाहिए। अगर ये बढ़ा हुआ है तो आपको diabetes है, और अगर आपको ये टाइप टू diabetes है तो पहला स्टेप है weight loss. Weight loss से H B A one C कम होता है और कई लोगों को दवाइयों की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसको अर्ली डिटेक्ट करना ही बेटर है क्योंकि हम जानते हैं diabetes की बहुत कॉम्प्लिकेशंस हैं और इसको मैनेज करने के लिए बहुत सारे ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। दूसरा टेस्ट है CBC, जो कि कंप्लीट ब्लड काउंट है। ये ब्लड टेस्ट आपके खून के सेल्स आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स के बारे में डॉक्टर को बताता है। इससे हमें ये पता चल सकता है कि क्या आपको अनीमिया है। अगर आपका हीमोग्लोबिन लेवल एक रेंज से कम है मतलब आपको अनीमिया है। अगर आपका वाइट सेल काउंट बढ़ा हुआ है तो इन्फेक्शन है। अगर वाइट सेल काउंट बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो कैंसर का भी मार्कर हो सकता है। इंडिया में अनीमिया बहुत कॉमन है, इसलिए CBC में अगर हीमोग्लोबिन लो मिलता है तो डॉक्टर आयरन लेवल भी चेक करते हैं और आयरन सप्लीमेंट्स रेकमेंड करते हैं। तीसरा टेस्ट है लिवर फंक्शन टेस्ट। ये लिवर का ब्लड टेस्ट है जिसमें A L T, A S T, bilirubin जैसे एंजाइम्स देख सकते हैं। मैंने CBC, LFT और थायराइड फंक्शन पे एक डिटेल video बनाई है, अगर आप चाहें तो इधर चेकआउट कर सकते हैं। लिवर फंक्शन टेस्ट से पता चल सकता है कि आपका लिवर सही काम कर रहा है या नहीं, क्या आपको हेपेटाइटिस या फैटी लिवर जैसे प्रॉब्लम्स हैं। अगर आप अल्कोहल पीते हैं, अगर आपको ओबिसिटी है तो आपको लिवर फंक्शन टेस्ट डेफिनेटली कराना चाहिए। मोस्ट लाइकली सब कुछ नॉर्मल आएगा, बट आपको एक बेस लाइन मिल जाएगा कि लास्ट टाइम आपका टेस्ट नॉर्मल कब था, अगर कुछ आगे जाके प्रॉब्लम हो।
आजकल इंडिया में diabetes और मोटापा बढ़ रहा है, जिससे फैटी लिवर बहुत कॉमन हो रहा है, जैसे मैंने पहले भी बताया। माना जाता है कि वन थर्ड इंडियंस में फैटी लिवर है। रेगुलर LFT से फैटी लिवर या हेपेटाइटिस टाइम पे पकड़ सकते हैं और ट्रीटमेंट भी शुरू कर सकते हैं। अगला टेस्ट है किडनी फंक्शन टेस्ट। इस टेस्ट से किडनी के फिल्टर्स चेक होते हैं, क्रिएटिनिन, यूरिया, सोडियम, पोटेशियम और यूरिक एसिड चेक करते हैं। किडनी हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब किडनी सही रहती है तो बॉडी में यूरिया कम रहता है और क्रिएटिनिन कम रहता है। इंडिया में किडनी फेलियर के 40 टू 60 परसेंट केसेस diabetes और हाई Blood Pressure की वजह से होते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि यंग एज में आप अपना किडनी फंक्शन टेस्ट कराइए ताकि आपको पता चले कि सब कुछ नॉर्मल है या नहीं। कई पेशेंट मेरे पास आए हैं जिनको अनडायग्नोस्ड हाई Blood Pressure होता है और जब वो प्रेजेंट करते हैं हॉस्पिटल में तब तक उनकी किडनीज ऑलरेडी फेल हो चुकी हो सकती हैं। तो अगर आपने पहले अपना किडनी फंक्शन टेस्ट करवाया हो तो हमें ये पता चल सकता है कि कब चीज़ें नॉर्मल थी और कब ख़राब हुई। अगला टेस्ट है Lipid Profile. ये टेस्ट आपके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड मेजर करता है। इसमें LDL, HDL, total cholesterol और ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं। हाई एलडीएल मतलब बुरा कोलेस्ट्रॉल और लो एचडीएल अच्छा कोलेस्ट्रॉल हार्ट के लिए नुकसान दे सकता है। इंडिया में लो एचडीएल बहुत कॉमन है। एक स्टडी के मुताबिक 66.9% इंडियंस में एचडीएल लो था। आप सोच रहे होंगे इसको कैसे इंप्रूव करें, अपनी डाइट को इंप्रूव करके, कार्बोहाइड्रेट्स को कम करके, Protein इंटेक बढ़ा के, इंटरमिटेंट फास्टिंग से भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो सकता है एचडीएल लेवल और ये रिसर्च ने भी दिखाया है। इसके ऊपर भी मैंने पूरी एक video बनाई है जो आप ऊपर चेकआउट कर सकते हैं। अगला टेस्ट है थायराइड फंक्शन टेस्ट। ये आपकी थायराइड ग्लैंड और हार्मोन्स को बताता है, जैसे T S H, T three, T four. Hypothyroid में थकान, वेट गेन होता है, हाइपरथायरॉयड में इरिटेबिलिटी, weight loss होता है। इंडिया में लगभग वन इन टेन अडल्ट्स में थायराइड डिसऑर्डर पाया गया है, खासकर फीमेल्स में। अगर आप ज़्यादा थकावट, मोटापा या मूड चेंजेस फील करते हो तो टीएफटी ज़रूर करें। मैं इसको ग्रीन कैटेगरी में रखता हूँ, मेरे हिसाब से सबको कराना चाहिए। अगला है विटामिन डी। ये ब्लड लेवल का विटामिन डी चेक करता है। हमें सनलाइट से मिलती है विटामिन डी, बट फिर भी इंडिया में बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी है इस चीज़ की। हमारे डाइट में विटामिन डी कम है क्योंकि मेजॉरिटी वेजिटेरियन है और विटामिन डी मैक्सिमम फिश में होता है, इसलिए 80 टू 90 परसेंट इंडियंस में विटामिन डी डेफिशिएंसी पाई गई है। अगर डेफिशिएंसी है तो ये सिंपली ट्रीट की जा सकती है सप्लीमेंट्स के थ्रू। अब अगला टेस्ट है Blood Pressure. ये सबसे सिंपल टेस्ट है जिसे डॉक्टर रूटीन में कराते हैं। Blood Pressure मॉनिटर से आपकी आर्टरीज के खून का प्रेशर मेजर हो सकता है। बहुत लोग बिना symptoms के हाइपरटेंशन से सफ़र करते हैं। इंडिया में लगभग 17% अडल्ट्स का Blood Pressure हाई है। हाई बीपी को साइलेंट किलर कहते हैं क्योंकि हेडेक्स या डिजीनेस के बिना भी हार्ट और स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। हर चेकअप पे Blood Pressure ज़रूर मेजर करवाएं और अगर हाई है तो लाइफस्टाइल चेंजेस पहले करें, उससे अगर ठीक नहीं हो रहा तो मेडिसिन लें। अगला टेस्ट है Urine Routine. ये एक सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट है। ये यूरिन का सिंपल टेस्ट है जिसमें शुगर, Protein, रेड और वाइट सेल्स चेक होते हैं। ये यूटीआई मतलब कि इन्फेक्शन के बारे में बताता है, किडनी डैमेज के बारे में भी बताता है और diabetes के सिग्नल देने में भी हेल्प करता है। अगर diabetes है तो यूरिन में शुगर और Protein निकल सकता है और अगर किडनी थोड़ी वीक है तो भी Protein निकल सकता है। WHO के डेटा के हिसाब से इंडिया में आठ परसेंट लोग डायबिटिक पेशेंट है, इसलिए diabetes पेशेंट के लिए यूरिन और Protein चेक करना मस्ट है। अगला टेस्ट है ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, जो हार्ट की ट्रेसिंग है एक तरीके से, या हार्ट का इलेक्ट्रिकल चार्ट होता है। इसमें इलेक्ट्रोड्स लगते हैं और हार्ट की धड़कन या रिदम चेक होती है। ये कराना ज़रूरी है क्योंकि आजकल कई यंग लोगों को सडन कार्डियक अरेस्ट हो रहा है और मोस्ट लाइकली कॉज इनका अनडायग्नोस्ड कार्डियक अरिथमिया होता है, मतलब कि बचपन से कोई प्रॉब्लम होनी जो आगे जाके ट्रिगर होती है। एक सिंपल ईसीजी से आप इसको पिकअप कर सकते हैं, तो ये डेफिनेटली कराना चाहिए। कार्डियोवैस्कुलर डिजीज इंडिया में नंबर वन कारण है फॉर डेथ। 40 के ऊपर आपको डेफिनेटली कराना चाहिए। अगर आप उससे यंग हो फिर भी ईसीजी कराने में कोई हार्म नहीं है। लास्ट टेस्ट है आई चेकअप, स्पेशली अगर आप डायबिटिक हो। हर साल आंखों की पूरी जांच जरूर करवाएं। diabetes के लिए तो रेटिना एग्जामिनेशन मस्ट है, क्योंकि diabetes से डायबिटिक रेटिनोपैथी हो सकती है, जिसकी वजह से आंखों की ब्लड वेसल डैमेज हो सकती है। इंडिया के नेशनल सर्वे में 50 प्लस एज के डायबिटिक्स में 17% लोगों को डायबिटिक रेटिनोपैथी पाया गया। सोचिए कितना बड़ा नंबर है ये। डॉक्टर को रेटिना चेक कराने को बोलना, टाइमली लेजर और ड्रग से डॉक्टर डायबिटिक रेटिनोपैथी को रोक सकते हैं। अगर आपके डॉक्टर ने इसको रेकमेंड कराए कराने को तो आप आई चेकअप कराइए, क्योंकि टाइमली डायग्नोसिस से, लेजर और ड्रग थेरेपी से डायबिटिक रेटिनोपैथी को रोका जा सकता है। तो दोस्तों ये था मेरा simple traffic light guide. Green में टेस्ट जो सबको करवाने चाहिए, इसमें आपके full blood count, Lipid Profile, kidney function test, ECG, blood pressure, urine routine और कई और टेस्ट आते हैं जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। येलो टेस्ट जो कभी-कभी ज़रूरी होते हैं डिपेंडिंग ऑन symptoms या रिस्क, और रेड में वो टेस्ट जो सिर्फ डॉक्टर्स के कहने पर ही कराए, क्योंकि अदरवाइज मेरे हिसाब से पैसे वेस्ट हैं। याद रखिए, ज़्यादा टेस्ट करवाना सिर्फ हेल्थ का नहीं, पैसे का भी नुकसान हो सकता है। गलत या एक्स्ट्रा टेस्ट से सिर्फ एंग्जाइटी बढ़ती है और आपको डायग्नोसिस नहीं मिलता। सही टेस्ट सही समय पर, यही स्मार्ट हेल्थ और स्मार्ट फाइनेंस का फॉर्मूला है। अगर इस video ने आपके पैसे या कंफ्यूजन दोनों बचाए तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट में बताएं कि आपने कौन से टेस्ट करवाए थे और उनका सच में क्या फ़ायदा हुआ। चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर ऐसी ही ऑनेस्ट साइंस बेस्ड एडवाइस। मैं हूं Dr Arjun Sabharwal, मिलता हूं अगले video में। नमस्ते।